आए थोड़े से रिपोर्टिंग रेगुलेशंस के बारे में थोड़ा सा पढ़ा, स्टैंडर्ड्स के बारे में तो मैंने बहुत कुछ पढ़ा है, लेकिन जब एक रिपोर्ट बन के जा रही है तो उसमें क्या कुछ हमें कम से कम देखना चाहिए। Number one, targeted, focusing on significant issue, कि आप टारगेट करें कि हमने ये जो है रिपोर्ट इस तरह से बनानी है और अकॉर्डिंगली उसके मुताबिक चलें आप। और अगर कोई इसमें बहुत अच्छी खबर है या बुरी खबर है तो उसको हाईलाइट भी कर दें। सिग्निफिकेंट इशू अगर कोई है तो उसको हाईलाइट करें। Proportionate balancing the cost and benefits of implementation, ये भी एक बहुत इंपॉर्टेंट इशू है। मैंने देखा है कि पचास, दो सौ सफ़े की, तीन सौ सफ़े की रिपोर्ट है, ऑनेस्टली स्पीकिंग कोई भी नहीं पढ़ेगा इतनी बड़ी रिपोर्ट, लेकिन रिक्वायरमेंट है लॉ की कि जी नहीं आप बना कर दें, तो कोशिश ये होनी चाहिए कि प्रोपोर्शनेट हो, कि आप ये देखें कि अगर हम ये बना कर दे रहे हैं तो हमारी इसमें कॉस्ट कितनी आ रही है और फिर इसका बेनिफिट्स क्या है। आज तो ये है कि ना हमें वो ऑनलाइन भेज देते हैं रिपोर्ट कंपनी की, तो ख़र्चा नहीं होता। पहले ही होता था कि ये रिपोर्ट पब्लिश होती थी, प्रिंट होती थी, और प्रिंट भी कितनी होती थी, हज़ारों की शक्ल में, क्योंकि हर शेयर होल्डर को जानी है, अच्छा गवर्नमेंट के सब डिपार्टमेंट को जानी है, तो ये खर्चा बच गया बिकॉज ऑफ टेक्नोलॉजी। तो प्रोपोर्शनेट देखना है कि कॉस्ट इसकी कितनी आ रही है इस रिपोर्ट को देने की और इसका बेनिफिट्स क्या है। Coordinated complement to the other regulations, यानी एक स्टैंडर्ड्स हैं प्लस सिक्योरिटी एक्सचेंज कमीशन के हैं, प्लस स्टॉक एक्सचेंज के हैं, प्लस स्टेट बैंक के हैं, प्लस अपना टैक्स के हैं, ये तमाम जो रेगुलेशंस हैं इन सब के साथ कोऑर्डिनेट करके रिपोर्ट्स का बनना चाहिए। और ये तभी है पॉसिबल जब आप इन सब के बारे में जानते हों कि जी कहाँ कहाँ क्या रिक्वायरमेंट्स हैं। Clear articulate the desired outcome, हमेशा याद रखें कि चाहते क्या हैं, आउटकम क्या है, that is the most important thing. अगर आपकी आउटकम के मुताबिक चल जाती है काम तो फिर तो ठीक है। Users do not know what they want. Let me tell you, इतने सारे लोग कंपनी के साथ अटैच्ड हैं, लेकिन सबको नहीं पता कि ये बैलेंस शीट है क्या, किसी को नहीं पता कि ये इनकम स्टेटमेंट ये बनी कैसे है, किसी को भी नहीं पता। तो इसीलिए आज एक नई चीज़ आ रही है, financial intelligence. Let everybody know what accounting is. उनको थोड़ा बहुत अकाउंटिंग की इंफॉर्मेशन का पता होना चाहिए, उनको थोड़ा पता तो हो ये फिगर क्या है, ग्रॉस प्रॉफिट होता क्या है, नेट प्रॉफिट होता क्या है, बॉटम लाइन क्या है, पर लाइन क्या है, ये सारी चीज़ें, करंट एसेट्स क्या है, ये पता होना चाहिए। ये रिक्वायरमेंट है अब आज के दौर की कि everybody in the company must know about this figure. एक ज़माना पहले ये होता था कि बिल्कुल दिखाते ही नहीं थे, अब तो खैर पब्लिश हो रही है ना, पहले कुछ भी नहीं बताते थे, लेकिन अब तो रिक्वायरमेंट ये है कि जी एवरीबॉडी मस्ट अवेयर कि कंपनी की बैलेंस शीट क्या है, उसके एसेट्स क्या हैं, उसकी लाइबिलिटीज़ क्या हैं, थोड़ा बहुत पता होना चाहिए।
हालांकि उन्होंने देना तो कुछ भी नहीं उसमें, बट दे मस्ट अंडरस्टैंड। जहाँ की मीटिंग हो तो they can talk about it कि जी हाँ मैं समझता हूँ इस बात को इस तरह से। So user do not know what they want, they all want different things. Restructure standards and other regulations more logically to make the thing, make them easier to follow and ensure that the terms they use are clearly, tightly and applied consistently. ये मैं थोड़ा सा एक्सप्लेन करूँगा, इसकी रीज़न है। अगर हम ये जो अकाउंटिंग स्टैंडर्ड पढ़ते हैं या पढ़ाते हैं या जिनको फॉलो करते हैं, आप यकीन माने कि अगर आप उसका ओरिजिनल स्टैंडर्ड देखें तो इतने लेंथी हैं, इतनी वो डिटेल्स में हैं कि एक अकाउंटेंट कोई भी है वो उसको प्रॉपरली फॉलो नहीं कर पा सकता। हम क्या करते हैं कि जितना थोड़ा बहुत समझ में आता है उसको देख लेते हैं, ज़्यादा डिटेल में नहीं जाते। तो होना ये चाहिए कि ये जो डिटेल स्टैंडर्ड्स हैं इनको सिंप्लीफाई होना चाहिए। इमेजिन करें तीन तीन चार चार लाइनों में एक सेंटेंस है, समझ में नहीं आता। अच्छा फिर ऐसी टर्मिनोलॉजी यूज़ करते हैं समझ में नहीं आती। इसलिए कि कोशिश ये होनी चाहिए कि जो आप लिख कर दे रहे हैं लेट पीपल अंडरस्टैंड कि what they mean by this. तो ये एक इशू भी इसमें आता है। Focused, highlighting important message and don't distract readers with immaterial information. मैं समझता हूँ कि ये जो रिपोर्ट्स मैं अभी आपको दिखाऊंगा कि इतनी बड़ी रिपोर्ट्स में क्या कुछ लिखा हुआ है और कौन है जो इसको पढ़ रहा है, सारे को सारे पढ़ेगा। इमैटीरियल मटीरियल की ज़रूरत नहीं है, बस फोकस रखें कि ये ये चीज़। लेकिन अब पांच स्टेटमेंट जो मैंने अभी बताई हैं दे आर वेरी इंपॉर्टेंट, साथ उनके notes to the accounts are very important. बाकी डिटेल्स में बहुत कुछ लिखा जा रहा है, इसकी ऐसे ज़रूरत नहीं है। Open and honest, providing a balanced explanation of the results. Balance, open and honest, गड़बड़ नहीं होनी चाहिए, कुक नहीं होनी चाहिए बुक्स, यानी मैन्युफैक्चर नहीं किए जाने चाहिए अकाउंट्स, बल्कि सही सही सामने आने चाहिए। Clear, using plain language and a logical user friendly structure. अगर कहीं पर कोई चीज़ एक्सप्लेनेशन की ज़रूरत है तो प्लीज़ डू इट, उसको एक्सप्लेन भी कर दें। अगर एक कोई ऐसी टर्म आ गई, अब देखना एक है right of asset use, right of use of asset, ये वर्ड है। और भाई पहले सिंपल कह देते थे प्लांट एंड मशीनरी, अब कहते नहीं अगर लीज में एसेट लिया हुआ है तो उसके लिए वर्ड यूज़ होगा right of asset. Right of assets का क्या मतलब हुआ? लेकिन भर गया स्टैंडर्ड कहता है जी यही यूज़ करें। और आप देखें अब जो अकाउंट्स बन रहे हैं उसमें बताया इसी के जो लीज्ड पर एसेट्स हैं, ये कहने के कि ये लीज्ड एसेट्स है, हम कहेंगे राइट ऑफ यूज़ एसेट। अभी ये कोई बात तो नहीं बनती, लेकिन क्योंकि स्टैंडर्ड में है हम उसको फॉलो करते हैं। तो ये जो चीज़ें हैं, interesting getting the key message across with a narrative that holds readers attention.
यूजुअली कहा तो यही जाता है कि अकाउंटिंग बड़ा बोरिंग सब्जेक्ट है। Well I agree to certain extent, लेकिन इसके बगैर आप आगे चल नहीं सकते। You must know it, पता तो होना ही चाहिए। यानी लाइक करें या ना लाइक करें, आपको पढ़ना तो पड़ेगा, सीखना तो पड़ेगा इसको। अपने घर में भी अगर आप देखें, पर्सनल लाइफ में भी इसकी ज़रूरत है। मैं डिटेल में नहीं जाता क्योंकि जो भी आपका बजट है घर का, उसको चलाने के लिए थोड़ी बहुत अकाउंटिंग आनी ही चाहिए। Only then you can succeed. Thank you very much.